नमस्ते, असलोब विल्कम टो डी आइवाई जेन के दोस्तों आज के एपिसोड में हम करने जारे हैं कुछ दिफरेंट तो बहुत सारे दोस्ट जो हैं वो कमेंट कर रहे थे कि प्रेशर वाशर्स जो हैं बहुत होगे इनफ अफ ध प्रेशर वाशर्स तो अब हमें कोई और डिफरेंट टूल दिखाए तो इसलिए दोस्तो मैं आज आपके लिए डिफरेंट वीडियो लेके आगया हूं इसमें हम डिफरेंट टूल को अन्बॉक्स करेंगे और उसकी यूजेज भी देखेंगे तो सबसे पहले मैंने वोड़वर्किंग के रिलेटिड कुछ टूल मंगाये हूएं तो हर हफ़ते एक वीडियो मैं आपके सामने लाओंगा इन वोड़वर्किंग टूल को लेके तो आज का जो हमारा टूल है दोस्तो वो है इलेक्रिक प्लैनर तो बेसिकली यह रंदा है जो की बिजली से चलता है गोचैंग कंपनी का यह एलेक्रिक प्लैनर है तो बहुती सस्ता है अल्मोस्ट ट्वणी फाइव हंडर्ड एप्रॉक्सिस की प्राइस है तो मुझे बहुत ज़दा सस्ता लगा यही सेम प्लैनर जो है बॉश यह डिफरेंट कंपनीज के डबल द प्राइस थे और वो भी चाइना से ही बनकर आते हैं तो बट मैंने प्रैफर किया कि मैं यह वाला प्लैनर मंगाऊ और कुछ पैसे बचा लूँ तो चले दोस्तों इस प्रड़क्ट को हम सबसे पहले तो अन्बॉक्स करेंगे उसके बाद इसके सभी फीचर्स करेंगे उसके बाद इसकी यूज भी देखेंगे हाला कि मैं प्रोफेशनल कारपेंटर नहीं हूँ बट दोस्तों कम्पलीट नॉलेज मैं आपको इस एपिसोड में गरेंटी करता हूँ जो आपको और किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगा तो सबसे पहले हम इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि क यहां की बात करें तो हमारे पास एक इंस्ट्रक्षन मैनल एक मैनुल के अंदर आपको एक पर मिल जाएगा आपके काम में यूजा सकता है उसके बाद यहां पर हमें स्प्यर कार्मन Talking household की ऑ मेनुड पर और दो इसके बाद रोगने आपको पुरा पर लिए इसको प्लैनर में लगा के एक specific पाथ पे भी चला सकते हैं उसके पार ये दो प्लास्टिक के पार्ट्स हैं जोस्तों ये blades को sharp करने के लिए हैं इसके अंदर blades लगे होते हैं वो कभी dull हो सकते हैं जब उनको ज्यादा use करें तो वो dull हो जाते हैं उसके पार आपने क्या करना है blade निका तो यह भी इसी तरीके की एक jig है यहां पर आपको एक pair मिलता है blades का ठीक है यहां पर दो blades spare दियो गए है दो blades machine के अंदर already लगे हैं और दो blades आपको spare मिलते हैं blades को change करने के लिए यह आपको tool मिलता है दोस्तों यह extra belt भी मिलती है मशीन के अंदर एक belt लगी होती है in case कभी तूट जाए तो उसके लिए एक्स्ट्रा belt भी provide की गई हुई है तो चलिए अब बात करते है main machine की तो दोस्तों यह है gochang का electric planner 710 watts इसकी power है काफी powerful है 15,000 rotations per minute की speed से यह चलता है तो यह काफी जो रंदा मारने का काम होता है जिसको हिंदी में रंदा मारना कहते है तो रंदा मारने के काम को यह बहुत ही जदे easy कर देता है तो अगर आप carpenter है तो आपके लिए बहुत ही important tool होने वाला है यह तो यहां पर देखिए यहां पर इसकी motor लगी हुई है और यहां पर इसका ट्रिगर है और यहां पर इसका continuity button है अगर इसको continuous चलाना चाहते है तो trigger को press कर दीजिए उसके बाद इस red छोटे से button है इसको press कर दीजिए और यहां पर आपका trigger जो है continuity mode में आ गया और यहां पर cutting depth है उसको adjust करने के लिए wheel दिया गया हुआ है तो यहां पर आप देख सकते है 0 mm है उसके बाद 1 mm है उसके बाद 2 mm है ठीक है maximum यह 2 mm tap की width को support करता है तो बहुत ही बढ़िया बात है पर 2 mm काफी ज्यादा होत है normally हम इसको 1 mm पर ही use करते हैं यहां पर जैसे देखिए arrow है तो यहां पर आगया 0 यहां पर आगया 1 और यहां पर आगया 2 ठीक है तो 1 mm जो है बिल्कुल perfect depth होती है काटने के लिए तो इसके bottom को अगर देखें तो bottom पर दोस्तों यह इसकी surface है जहां से normally main काम होता है तो यहां पर यह वील लगा हुआ है drum लगा हुआ है drum के ओपर 2 blades है ठीक है एक blade यह है आप यहां पर देख सकते हैं यह blade है और एक और दूसरा blade भी लगा हुआ है यह आपको एक extra pair भी मिला blade तो दोस्तों यह बहुत तेजी से drum घूमता है और यही planning का काम करता है रंदा मारने का काम य अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर आपको यह groove भी मिलते हैं ठीक है इनकी depth अलग अलग है suppose किसी भी लकडी का कोना है लकडी के कोने के ओपर यह groove जो है fit हो जाते है उसके बाद उस कोने को आप flat कर सकते है तो यह भी एक बहुत अच्छा feature है यहां पर चोटा कोना हो तो उसके लिए यह यूज करेंगे अगर बड़ा कोना हो उसके लिए यह यूज करेंगे दोस्तो गाइड जो है गाइड यहां पर fit होती है तो गाइड के बारे मैं आपको बता दूँ ग्राइड जो है यहां से आप इस पहले वील को थोड़ा lose कीजिए उसके बाद करना है इसको लॉक कर दीजिए चीक है उसके बाद आपका जो रंदा है यह प्रॉपर गाइड के हिसाब से चलेगा चीक है आप इसको प्रॉपर एक स्पेसिफिक पाथ पर चला सकते हो तो दोस्तों यह टूल जो है बहुत ही जदा सिंपल है और सिंपल होने के साथ-साथ- जदा यूसफुल है कारमेंटर्स के लिए चलिए सीथा बाहर चलते हैं और इसकी वरकिंग को देखते हैं कि किस तरीके से यह काम करता है तो दोस्तों यह है वह लकडी का पीस जिस पे हम आज का यह टेस्ट करने वाले हैं तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों यहां पर मैंने 2 mm की डैप्थ जो है वो सेट की थी और आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा मैटेरियल हटाया है 2 mm की डैप्थ ने तो अब हम गाइड लगा के भी ट्राइ करते हैं और इसका भी यूजेच देख लेते हैं और इसके स्टार्ट करते हैं तो चलिए अब जो इसका ग्रूव है यानि कि ये खांचा है इससे हम इस कोने को फ्लैट करते हैं जय को मैं लूपम HaFit किड kanis itu नाहे जो और यहां पर आप रिजल्ट करते हैं कि जो काम किया हुआ है एक जो एज वह को हटाया है कोने को और गाइड में वारे इक सेपरेड सा एक जगह बनाए है उसको भी आप देख सकते हैं और ओवराल रिजल्ट्स जो है इस चाट में आप देख सकते हैं तो दोस्तो ये था रिव्यू गोचैंग के एलेक्रिक प्लैनर मॉडल नमबर जी सी एच एटू पी का तो काफी बढ़िया और काफी सस्ता एलेक्रिक प्लैनर है जिसे आप खरीच सकते हैं और अपनी शॉप में इसको आप यूज कर सकते हैं तो दोस्तो आगे और भी वुड़ वर्किंग टूल्स के वीडियो मैं लाने वाला हूं अगर आप वो भी देखना चाहते हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा वीडियो को लाइक भी कीजेगा शेर भी कीजेगा थैंक यू फर कमेंट टू डिय वाई जैन के बाबाई